What is up everyone, welcome back to the channel. I hope you guys are doing great. तो दोस्तों आज ट्वेंटी थर्ड सितंबर हो चुकी है, तो आज ऑफिशियली जो है flipkart के ऊपर the big billion days की सेल और अमेजॉन के ऊपर द जो है द great Indian festival जो है वो स्टार्ट हो चुका है, जिसके अंदर जो है साल की अच्छे से अच्छी डील्स आती है। और आज मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि कौन से ऐसे फोर के टीवीज़ है जो बीस हज़ार से लेके तीस हज़ार के अंदर आपके बजट के अंदर अच्छे खासे लेटेस्ट जो फीचर्स है उसके साथ आपके बजट के अंदर फिक्स हो रहे हैं और जिनका परफॉर्मेंस भी जो है वो अच्छा खासा रहेगा या डिसेंट परफॉर्मेंस जो है वो बजट के अंदर देंगे। तो शुरुआत कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले गाइज मैंने अपने एनालिटिक्स के अंदर देखा कि बहुत सारे व्यूअर्स है लेकिन सब्सक्राइबर्स नहीं है। तो दोस्तों अगर आपको थोड़ी सी भी वैल्यू मिल रही है मेरे वीडियो से तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो। और उसके साथ साथ गाइज वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मैंने सारे links डाले हुए हैं, तो अगर आप लोग वहाँ से परचेस करोगे तो without any extra cost to you आप लोगों को अच्छी डील्स मिलेगी। उसके सामने मुझे भी जो है हल्का सा रिवॉर्ड मिल जाता है, जिससे मुझे चैनल के अंदर ऐसे वीडियोस बनाने के लिए थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है। तो I hope आप लोग उसके अंदर भी मुझे सपोर्ट करेंगे। तो आप लोग कुछ भी लेंगे वो लिंक से तो मुझे उसके अंदर से हल्का सा रिवॉर्ड मिल जाता है, जो मुझे एक मोटिवेशन देता है ऐसे डील वाले वीडियोज़ बनाने के लिए। तो let's start with the video. तो यहाँ पे मैं शुरुआत कर लेता हूँ। पहले तो एम आई के टीवी से, रेडमी का टीवी है ना कि एम आई का टीवी। तो रेडमी का टीवी जो है वो रेडमी और एम आई एक ही ब्रांड है, ये रेडमी एक बजटेड ब्रांड रहेगा। यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, शुरुआत कर लेते हैं फोर के TV with 43 inch. तो यहाँ पे इसका प्राइस है बाईस हज़ार नौ सौ नब्बे, but with deal from S B I card ये पड़ जाएगा आपको सिर्फ इक्कीस हज़ार के साथ। और यहाँ पे बने रहिए गाइस वीडियो के अंदर, पूरी वीडियो एंड तक देखना, बहुत अच्छे अच्छे डील्स में दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे जो है फोर के एच डी आर आपको पैनल मिलेगा विद डॉल्बी विजन मिल गया। तो ये स, ये जो टीवी अगर आप लोग लेंगे तो नेटफ्लिक्स के ऊपर जो भी कंटेंट आते हैं, एच डी आर कंटेंट हो गया, तो ये सारा जो है आप लोग इसके अंदर सिनेमैटिक एक्सपीरियंस ले सकते हो। लेकिन यहाँ पे जो है इसका ऑडियो जो है वो थर्टी what का रहेगा, तो आपको इसके साथ मैं रेकमेंड करूँगा कि कोई एक जो है वो साउंड बार, एक बजट वाली कोई भी साउंड बार हो तो वो ले ले, तो इसके अंदर जो आपको बढ़िया एक्सपीरियंस रहेगा ऑडियो एंड वीडियो का दोनों का। उसके साथ साथ Android टेन का सपोर्ट रहेगा। उसके साथ यहाँ पे पैचवॉल फोर आता है जो कि एम आई का स्किन है ऑन Android TV, तो यहाँ पे उसके हिसाब से जो है आपको रिकमेंडेशंस रहेंगे वीडियो के या तो फिर टीवी चैनल्स के, वो सारे जो चीज़ें हैं आपको इसके साथ मिल जाएगी। तो ये मेरे ख्याल से सबसे बेस्ट बिगिनर लेवल का, अगर आपको बजट में जाना है, फोर के टीवी चाहिए, आपके एक्स्ट्रा रूम के लिए कोई फोर के टीवी चाहिए, तो ये मेरे ख्याल से अच्छा ऑप्शन है। उसके साथ अगर आपको थोड़ा प्रीमियम में जाना चाहते हो तो एम आई का यहाँ पे टीवी है, तो एम आई का भी टीवी मिलेगा, सेम ऑप्शन से सारे H D R plus ten जो टेन प्लस पैनल रहेगा, Dolby Vision, Dolby Atmos audio वाला। उसके साथ इसके अंदर बेनिफिट ये रहेगा कि 40 वॉट के स्पीकर्स मिलेंगे और उसके साथ साथ इसका जो पैनल है वो थोड़ा सा एल्यूमिनियम ब्रश पैनल है, तो मतलब ये प्रीमियम दिखेगा कंपेयर टू this one. यहाँ पे आपको प्लास्टिक बॉडी वाला मिलेगा, तो ये थोड़ा सा प्रीमियम हो जाता है। लेकिन प्राइस डिफरेंस अगर देखेंगे तो यहाँ पे भी ये ये भी डील में है। इसका ओरिजिनल प्राइस थर्टी थ्री थाउजेंड रहता था। यहाँ पे अगर मैं आप लोगों को दिखा दूँ ये टूल, तो यहाँ पे ओरिजिनल प्राइस की थर्टी थाउजेंड से लेके थर्टी थ्री थाउजेंड रहती है, लेकिन डील के साथ आपको थर्टी थाउजेंड प्लस आपको दो हज़ार का इसके अंदर इंस्टेंट कैशबैक मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो है आपको ये अट्ठाईस हज़ार के अंदर पड़ेगा, तो ये एक अच्छा ऑप्शन है। लेकिन प्राइस डिफरेंस अगर देखें तो यहाँ पे इक्कीस हज़ार प्लस यहाँ पे जो है वो अट्ठाईस हज़ार, तो आठ हज़ार का डिफरेंस है। तो इज इट वर्थ इट? दोनों का पैनल दोस्तों बिल्कुल सेम है। अगर 4K पैनल की क्वालिटी देखने जाए तो दोनों पैनल सेम रहने वाले हैं, आपको उसके अंदर विजुअल्स में कोई डिफरेंस नहीं आएगा। सिर्फ जो डिफरेंस है वो इसकी बॉडी के अंदर हो गया और ब्रांड का हो गया। ये रेडमी है, ये एम आई है, तो दोनों का जो है वो ब्रांड अलग है। अब उसी तरीके से पचास इंच में भी जाओगे रेडमी के अंदर तो वहाँ पे भी आपको ऑप्शन जो है वो सत्ताईस मतलब अट्ठाईस हज़ार के अंदर है, उसके अंदर भी जो है आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, इंस्टेंट जो है कैशबैक है एसबीआई के साथ, तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे जो इंस्टेंट कैशबैक है दो हज़ार का वो भी मिल जाएगा। तो ये दोस्तों छब्बीस हज़ार के अंदर आपको ये फोर के पचास इंच का टीवी जो है वो मिलेगा। मेरे ख्याल से ये बेस्ट ऑप्शंस रहेंगे अगर कोई भी जो है डिसेंट टीवी बाय करना चाहता है with budget of twenty to twenty five thousand के अंदर। अब थोड़ा सा ऊपर जाते हैं, अच्छे ब्रांड के अंदर लेना है। अगर आपको है कि भाई मुझे रेडमी ब्रांड में नहीं जाना, मुझे एक सैमसंग एलजी ऐसा ब्रांडेड में जाना है, तो यहाँ पे मैं आपको सैमसंग का दिखा रहा हूँ। 43 इंच का टीवी है, एच डी आर प्लस नहीं है इसके अंदर, एच डी आर अवेलेबल होगा, डॉल्बी विजन का सपोर्ट नहीं है इसके अंदर, डॉल्बी ऑडियो का नहीं, मतलब नॉर्मल डॉल्बी डिजिटल ऑडियो जो सर्टिफिकेशन होता है वो सपोर्ट रहेगा, पी सी ऑन टीवी, ये सारे बहुत सारे इसके अंदर ऑप्शंस होते हैं, आ, मतलब फीचर्स आते हैं। ये भी बहुत अच्छा टीवी है दोस्तों। और अगर मैं आपको कंपेयर करूँ इसके पैनल क्वालिटी के हिसाब से, तो 4K के, सॉरी, 4K के अंदर जो भी एच डी आर कंटेंट हम लोग प्ले करते हैं तो वो हल्का सा डार्कर शेड में चला जाता है। अगर आप लोग नेटफ्लिक्स के ऊपर या प्राइम वीडियो के अंदर देखेंगे तो ये जो टीवीज़ है तो इनकी ब्राइटनेस दोस्तों थोड़ी सी कम मुझे लगी कंपेयर टू सैमसंग टीवीज़ के साथ। तो मुझे लगता है Samsung TVs are far much better in that panel quality. तो अगर आपको थोड़ा सा ब्राइट डिस्प्ले और अच्छे डिस्प्ले में जाना है तो यहाँ पे आप हल्के से ज़्यादा प्राइस खर्च करके इसके साथ जो है अब आप लोग जा सकते हो। इसके अंदर आपको सत्रह सौ पचास रुपये का एस बी आई का डिस्काउंट मिलेगा। तो ये भी जो है आपको अराउंड छब्बीस हज़ार के साथ आपको ये सैमसंग का 43 इंच का Crystal TV सीरीज जो है अल्ट्रा, इसकी भी जो लिंक है मैंने डाल दिया डिस्क्रिप्शन के अंदर, तो ये आपको मिल जाएगा। नाउ थोड़ा सा उसके साथ जाते हैं, उसी के थोड़ा सा मतलब अच्छा खासा परफॉर्मेंस एम आई से ज़्यादा और सैमसंग के कम वाला अगर देखने जाए तो सिमिलर टाइप ऑफ यहाँ पे मिलेगा H D R ten, Dolby audio यहाँ पे थर्टी वॉट स्पीकर्स है, उसके साथ साथ डॉल्बी विजन वगैरह भी है, वो सारा सपोर्टेड रहेगा। तो ये जो टीवी है ये भी व्यू के टीवी भी अच्छे खासे रहते हैं दोस्तों। और यहाँ पे जो है आपको 43 इंच का टीवी जो है आपको पच्चीस हज़ार में पड़ेगा। और ये जो है इसकी फाइनल प्राइस है दोस्तों, इसके अंदर शायद डील के अंदर नहीं है यहाँ पे। हाँ अच्छा, यहाँ पे एक हज़ार रुपये जो है आपको डिस्काउंट मिलेगा, एक हज़ार का डिस्काउंट मिलेगा दोस्तों इसके साथ। और अगर पचास इंच के अंदर जाना है तो पचास इंच का प्राइस देख लेते हैं। तो पचास इंच का प्राइस है दोस्तों यहाँ पे तीस हज़ार, लेकिन उसके अंदर जो है आपको पंद्रह सौ रुपये का जो है एस बी आई का डिस्काउंट मिलेगा। तो ये भी जो है अंडर थर्टी थाउजेंड के अंदर आपको सिमिलर ऑप्शंस मिल जाते हैं, सारी चीज़ें हैं इसके अंदर भी। Four K panel with Dolby Vision H D R ten support रहेगा, तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन रहेगा। तो एम आई के साथ ना जाकर अगर व्यू में जाएंगे तो मुझे ख्याल, मेरे ख्याल से और मैंने जितना देखा हुआ है व्यू के टीवीज तो वो ज़्यादा सुपीरियर होते हैं फ्रॉम एम आई। उसके साथ साथ जो है एम आई की ही सॉरी व्यू की क्वालिटी जैसा ही सिमिलर परफॉर्मेंस अगर देखना चाहते हो तो यहाँ पे Hisense का भी है जो 43 इंच का टीवी है, उसका प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा है, ट्वेंटी नाइन थाउजेंड है, और उसके अंदर लेकिन दो हज़ार रुपये का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। तो ये भी आपको मिल जाता है। सेम इसके अंदर सारे जो फीचर्स है, डॉल्बी विजन हो गया, डॉल्बी एटमॉस ऑडियो हो गया, और उसके साथ साथ जो है टेन बिट का इसका भी पैनल का क्वालिटी रहेगा। तो ये भी आपको जो है सिमिलर परफॉर्मेंस देगा कंपेयर टू व्यू। तो व्यू के साथ ही ये इसका जो पैनल है वो कंपेयर करा जाता है और दोनों का जो पैनल का क्वालिटी रहेगा वो दोनों सिमिलर रहेगा। तो ये आपको डिसाइड करना है कि कौन से ब्रांड में आपको जाना है। आप लोग रिव्यू यहाँ पे दूसरे देखें और उसके हिसाब से चूज़ करें। लेकिन अगर मुझे आप, आपको एक अच्छा ऑप्शन दिखाना हो कि जहाँ पे साउंड भी उसका डिसेंट हो, तो वो मैं आपको दिखाऊंगा वीयू का, जो फ्लिपकार्ट के ऊपर अवेलेबल है। वीयू का ये ग्लो एलईडी करके मॉडल है, ये पचास इंच का टीवी है, आपको पड़ेगा थर्टी थाउजेंड नाइन नाइन्टी नाइन में, और उसके अंदर भी जो है सत्रह सौ पचास का डिस्काउंट है। लेकिन इसके फीचर क्या है, तो मैं फीचर आपको दिखा दूं जो इसका मेन फीचर है। तो यहाँ पे कंपनी क्लेम करती है कि इसका जो निट्स है, जो डिस्प्ले ब्राइटनेस है, जो मैंने आगे सैमसंग के अंदर बताया, तो उसका भी वैसा ही है, चार हंड्रेड चार सौ निट्स का इसका डिस्प्ले है, सॉरी चार सौ निट्स की इसकी ब्राइटनेस वाला इसका डिस्प्ले है। और यहाँ पे एक सौ चार वॉट का डीजे सब वूफर दिया गया है, तो मतलब साउंड क्वालिटी इसकी हर एक आगे जो टीवी हमने देखे उससे अच्छी ही रहेगी, बेहतर रहेगी। लेकिन मैं फिर भी बोलता हूँ कि अगर आप लोग टीवी ले रहे हो तो विजन के लिए लो, मतलब विजुअल्स कितने अच्छे लगते हैं या विजन मतलब विजुअल के लिए क्या ऑप्शन अच्छे हैं, जैसे H D R ten, H D R ten plus जो हमने बात करी, वो कलर रिप्रोडक्शन कैसा है, तो वो सारी चीज़ें देखने के लिए मतलब वो हमें ज़्यादा प्रायोरिटाइज करना चाहिए इंस्टेड ऑफ ऑडियो। लेकिन यहाँ पे ये फीचर है वो मैं दिखा रहा हूँ। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे मैं पैनल की बात करूँ तो यहाँ पे ninety four percent N T S C colour gamut है, तो उसका मतलब ये रहता है कलर की एक्यूरेसी जो है वो अच्छी रहेगी। जहाँ पे हम लोग कलर्स की बात करते हैं तो कई जगह पे ऐसा होता है लाल बहुत ज़्यादा लाल या ग्रीन बहुत ज़्यादा ग्रीन होता है, तो कई बार जो डायरेक्टर या कई बार मूवीज़ होते हैं वो जैसे विजुअल क्रिएट करना चाहते हैं वो आपको टीवीज़ में उतना नहीं लगता। तो यहाँ पे ये जो है वो थोड़ी सी एक्यूरेसी बढ़ जाएगी, तो आपको जो है वो अच्छा विजुअल्स मिलेंगे जो बाय डिफ़ॉल्ट रहता है, आपको कोई सेटिंग करना नहीं होता, तो बाय डिफ़ॉल्ट ही आपको जो है अच्छी वीडियो क्वालिटी मिलेगी। तो मेरे ख्याल से दोस्तों ये भी एक प्रीमियम थोड़ा सा जाना है तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन है। तो यहाँ पे मैंने आपको पांच टीवीज़ के ऐसे ऑप्शंस दिखाए कि जो बहुत ही बढ़िया है, जो आपको बीस हज़ार, बीस से तीस हज़ार के बजट के अंदर आपको बैठ जाएंगे। फोर के पैनल रहेगा, सबके सब टीवी जो है वो एच डी आर सपोर्ट करते हैं। तो आपको कोई भी टीवी के अंदर जाओगे तो नेटफ्लिक्स हो गया, प्राइम वीडियो हो गया, हर एक के अंदर जो है आपको एच डी का एच डी आर कंटेंट जो है वो एंजॉय कर पाएंगे। तो ये आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि कौन से टीवी में सपोर्ट होगा नहीं होगा, सब में होगा। ऑलराइट गाइज, तो आज की वीडियो यहीं पे एंड करते हैं गाइज। इन सारे जो टीवीज़ हैं उनकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाली हुई है, अगर आप लोग वहां से परचेस करेंगे तो without any further cost to you आप लोगों को ये डील्स मिलेगी और उसके साथ साथ मुझे भी जो है चैनल चलाने के लिए हल्का सा रिवॉर्ड मिल जाता है, जिससे हम लोग ऐसे डील्स वाले वीडियोज़ जो है बना सकते हैं। तो गाइज I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी है, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तो चलिए चलते हैं, बाय बाय, टेक केयर।